हेलो दोस्तों, गुड आफ्टरनून। हमारा आज का टॉपिक है allforlove, एक प्ले है जो कि John Dryden ने लिखा है। तो दोस्तों, ये allforlove जो है एक प्ले है। allforlove play Shakespeare का लिखा हुआ antony and cleopatra का एक सबवर्टेड वर्जन है, मतलब सबवर्टेड मतलब ध्वंस कर देने वाली वर्जन, जो कि John Dryden ने लिखा है। हालांकि ये प्ले और शेक्सपियर की प्ले क्लोज है, मतलब allforlove antony and cleopatra की स्टोरी से जुड़ी हुई है। फिर भी allforlove एक बड़ा पार्ट बयान करता है बिकॉज ऑफ इट्स थीम। इस प्ले की बैकग्राउंड को समझने के लिए पहले शेक्सपियर की juliuscaesar पढ़ना ज़रूरी है, क्योंकि इसमें प्लॉट पार्ट है, मतलब मेन पार्ट है। antony and Octavius Caesar Brutus और कैसियस को हरा चुके हैं और अभी antony एंड ऑक्टावियस सीजर दुश्मन बन गए हैं, क्योंकि antony खुद की वाइफ ऑक्टाविया, जो कि ऑक्टावियस सीजर का बहन है, उसी को छोड़कर cleopatra को प्यार करने लगता है। cleopatra इजिप्ट की रूलर है और antony जो है cleopatra के प्यार में पागल होकर उसकी वाइफ एंड डॉटर को छोड़ देता है और इसी वजह से antony एंड ऑक्टावियस सीजर जानी दुश्मन बन जाते हैं। अब क्या होता है दोस्तों, ऑक्टावियस सीजर जो कि रोमन एम्पायर के रूलर है और ऑक्टाविया की भाई antony से बदला लेना चाहता है। बहुत दिन हो गया है antony जो है इजिप्ट में उसका लवर cleopatra के साथ मज़े से ज़िंदगी काट रहा है। दोस्तों, ये तो था पहले की कुछ पार्ट। उसके बाद जैसे प्ले ओपन होता है, antony जो है बहुत दुख और डिप्रेस में होता है और प्ले शुरू होता है। दोस्तों, इजिप्ट का कुछ लोग बातें कर रहे होते हैं और ये बातें हो रहा है सेरापियन के लिए, जो कि पिछले रात में एक बुरा सपना देखा और उन सभी लोगों को बता रहा था। उसके बाद अलेक्सास आता है और सेरापियन को डांटता है और ये सब ना करने के लिए वार्निंग देता है। दोस्तों, ये जो अलेक्सास है ना, ये एक एनच है, मतलब हिंजड़ा है और ये cleopatra के लिए काम करता है। उसके बाद वेंटिडियस जो कि एक रोमन किंग है वो आता है। अलेक्सास उसे पहचानता है और लोगों को बताता है कि हालांकि वो वेंटिडियस को बुरा मानता है, फिर भी ये कहने के लिए मना नहीं करेगा कि वेंटिडियस एक ब्रेवेस्ट रोमन है, मतलब एक साहस योद्धा है और रोमन है। अलेक्सास वेंटिडियस को देखकर अनाउंस करता है कि इजिप्ट antony का बर्थडे को बड़े धूमधाम से मनाएगा, मतलब इजिप्ट के लोग मनाएंगे। antony का ज़िंदगी डेंजर में है और इजिप्टियंस antony की दुख को मतलब सफरिंग को सेलिब्रेट करने की बात कर रहे हैं बोलकर वेंटिडियस सोचता है और अलेक्सास का अनाउंसमेंट से एग्री नहीं होता है।
उसके बाद वेंटिडियस cleopatra के बारे में बुरा भला कहता है और बोलता है कि antony एक ब्रेव सोल्जर है, लेकिन cleopatra की झूठा प्यार ने उसको यूजलेस बना दिया है। वेंटिडियस antony के बारे में पूछता है और जानता है कि antony बहुत डिप्रेस्ड में है और कुछ नहीं खा रहा है। antony का क्लोज फ्रेंड होने के नाते वो antony के पास जाता है। जैसे वेंटिडियस antony के पास जाता है, पहले तो antony उसे इग्नोर करता है, बाद में जब वेंटिडियस रोने लगता है तब antony एंड वेंटिडियस मिलते हैं। वेंटिडियस antony का साहस को तारीफ करते हुए बोलता है कि तुम मुझे सीजर के खिलाफ फाइट करने के लिए साथ दो और नील रिवर के पास दस हज़ार सोल्जर हैं, उन्हें तुम कमांड करो। पहले तो antony मना कर देता है, फिर मान जाता है। सीजर के खिलाफ लड़ने के लिए और इजिप्ट को क्विट करने के लिए वो मान जाता है। वेंटिडियस जो है cleopatra के बारे में बुरा कहता है antony को। उसके बाद दोस्तों अलेक्सास जाकर बता देता है cleopatra को antony एंड वेंटिडियस की सारी बातें। Then cleopatra बहुत दुखी हो जाती है। उसके बाद चार्मियन का एंट्री होता है और ये antony के बारे में cleopatra को बताता है कि तुम जैसे दुखी हो antony भी बहुत दुखी है, बहुत दुखी है। उसके बाद अलेक्सा से एक प्लान बताता है cleopatra को, जिसमें antony जो है उसका माइंड चेंज कर देगा। दोस्तों जब antony and Ventidius Octavius Caesar का मजाक कर रहे होते हैं तभी अलेक्सास एंट्री करता है और antony को बताता है, antony को बोलता है cleopatra तुम्हारे लिए प्रार्थना किया है, मतलब प्रे किया है और कुछ गिफ्ट दिया है, लव की टोकन। ये बोलते हुए वो सोल्जर्स को ब्रेसलेट डिस्ट्रीब्यूट करता है, बट वेंटिडियस मना कर देता है। पॉइजन गिफ्ट है बोलकर, मतलब जहरीला गिफ्ट वेंटि-, वेंटिडियस के मना करने के बावजूद antony गिफ्ट्स को एक्सेप्ट करता है बट नहीं पहनता है। उसके बाद cleopatra एंट्री करता है, तब antony cleopatra को ब्लेम करता है और कहने लगता है कि तुम्हारे लिए ही मेरा पहला वाइफ मर गया, सेकंड वाइफ ओक्टाविया को छोड़ दिया और उसकी भाई ऑक्टावियस सीजर के साथ मैं दुश्मन हो गया हूँ। उसके बाद antony उसको ये भी ब-, याद करवाता है कि लास्ट फाइट में कैसे वो antony को अकेला छोड़कर चली गई थी और antony उसको बोलता है कि तुम juliuscaesar की मिस्ट्रेस भी थी, फिर भी मैं तुम्हें एक्सेप्ट किया। cleopatra खुद को हराने के लिए पहला antony को बोलता है कि हालाँकि मैं juliuscaesar को बॉडी दिया था बट तुम्हें मैं बट तुम्हें मैं मेरा सोल दिया था, और एक पेज लिखा हुआ मैसेज antony को दिखाता है जो कि ऑक्टावियस सीजर ने लिखा था। उस मैसेज को पढ़कर antony जानता है कि यदि cleopatra antony को सीजर के हवाले करेगा तभी ऑक्टावियस सीजर cleopatra को फुल सेफ्टी के साथ छोड़ देगा।
मतलब जीवन दान देगा। antony उसके बाद cleopatra को बहुत प्यार करने लगता है। antony एंड cleopatra मिल जाते हैं। ये देखकर वेंटिडियस एंग्री हो जाता है और बोलता है, O woman, woman, all the gods have not such power of doing good to man as you of doing harm. दोस्तों, उसके बाद antony एंड cleopatra एक दूसरे की तारीफ करते हुए प्यार का आनंद ले रहे होते हैं। फिर वेंटिडियस आता है। जब वेंटिडियस आता है तो antony वेंटिडियस को बोलता है कि मैंने 5000 रोमन सोल्जर को मार दिया है, मतलब ऑक्टावियस सीजर का सोल्जर को मार दिया है। दोस्तों, उसके बाद वेंटिडियस बोलता है कि ऑक्टावियस सीजर के पास बहुत सोल्जर है, तुम सीजर का 5000 सोल्जर मार देकर फिर भी अभी डेंजर में, मतलब खतरे में हो। अब दोस्तों क्या होता है, डोलाबेला नाम का एक बंदा सीजर का आर्मी में और वो antony का क्लोज फ्रेंड है, मतलब डोलाबेला सीजर का आर्मी में है और पहले ये antony का क्लोज फ्रेंड था, लेकिन अब ये दोनों मतलब antony एंड डोलाबेला एक दूसरे के एनिमी हो गए हैं, क्योंकि जो डोलाबेला है वो कभी cleopatra को प्यार करता था, इसलिए antony ने उसे इजिप्ट से निकाल दिया था। उसके बाद दोस्तों ये वेंटिडियस डोलाबेला को लेकर आता है। antony एंड डोलाबेला अब फ्रेंड हो जाते हैं। अभी दोस्तों क्या होता है कि डोलाबेला एंड वेंटिडियस antony को क्रिटिसाइज करते हैं और ऑक्टाविया को प्यार के बारे में बताते हैं और बोलते हैं कि ये जो cleopatra है वो तुमको सर्वेंट जैसा कर रहा है, मतलब सर्वेंट जैसा व्यवहार कर रहा है, जबकि ऑक्टाविया तुम, तुमको बेहद प्यार करती थी। इसके बाद ये दोनों ये भी बताते हैं कि अब तुम ऑक्टाविया से मिल जाना चाहिए ताकि सीजर जो है तुम्हें माफ़ कर देगा और तुम आबाद हो जाओगे। उसके बाद वेंटिडियस antony का वाइफ ऑक्टाविया एंड लड़कियों को लेकर आता है। antony इन सभी को देखकर शांत हो जाता है, मतलब कुछ भी रेस्पॉन्स नहीं करता है। उसके बाद डोलाबेला एंड वेंटिडियस उससे डांटते हैं और उसकी वाइफ और डॉटर को एक्सेप्ट करने के लिए बोलते हैं। अब ये बात cleopatra को पता चल जाती है और वो दुखी हो जाती है। उसके बाद अलेक्सास cleopatra को एक प्लान के बारे में बताता है और बोलता है कि ये प्लान में antony का माइंड ज़रूर चेंज होगा और वो तुम्हें एक्सेप्ट करेगा। उसके बाद ऑक्टाविया आता है और दोनों लेडीज़ मतलब cleopatra एंड ऑक्टाविया antony को लेकर डिस्कशन, डिस्कशन करते हैं। उसके बाद ऑक्टाविया चली जाती है और cleopatra को antony को खोने का डर रहता है।
दोस्तों, उसके बाद क्या होता है, antony डोलाबेला को बोलता है कि तुम मेरा गुड बाय cleopatra को बोल बोल दो, क्योंकि मैं अभी cleopatra से बात करने का करेज मतलब साहस खो चुका हूँ। पहले तो डोलाबेला मना कर देता है, फिर antony का जिद रख जिद करने के बाद मान जाता है। जब डोलाबेला cleopatra को बोलता है, बोलने जाता है तो सोचता है कि क्यों ना मैं अभी cleopatra को प्रपोज करूं और antony को धोखा दे दूं। और दोस्तों, अलेक्सास जो है cleopatra को बोला था कि डोलाबेला के साथ प्यार का नाटक करे ताकि antony जिलस फील करे और ऑक्टाविया को छोड़कर cleopatra के साथ ही रहे। लेकिन जब डोलाबेला आता है तो वो अलग कहता है, मतलब antony तुम्हारे बारे में बुरा कह, कह रहा था बोलकर cleopatra को बताता है। जब ये बात सुनता है cleopatra तब फीका पड़ जाता है, मतलब सैड फील करता है। उसके बाद डोलाबेला cleopatra को सच बताता है और cleopatra भी प्लान के बारे में डोलाबेला को बताती है और ये दोनों प्यार का नाटक करने लगते हैं ताकि antony जिलसी के कारण ऑक्टाविया को छोड़ दे। लेकिन दोस्तों यहाँ पर उल्टा हो जाता है, मतलब पास्ता पलट जाता है। वेंटिडियस एंड ऑक्टाविया ये दोनों की मतलब cleopatra और डोलाबेला की बातें सुनते हैं और एज्यूम करते हैं कि ये दोनों प्यार करने लगे हैं, पहले जैसा बोलकर antony को जाकर बताते हैं। दोस्तों, जब ये बात antony सुनता है फर्स्ट तो बिलीव नहीं करता है, फिर जब ये दोनों बात को सच करने के लिए एलेक्सास को बुलाते हैं और एलेक्सास भी इस बात को सच है बोलकर बताता है, फिर दोस्तों antony जो है बहुत सैड फील करता है और थोड़े देर के लिए शांत हो जाता है। थोड़े देर के बाद cleopatra एंड डोलाबेला आते हैं जो लोग की इस सिचुएशन को क्रिएट किए हैं। antony दो लोग को ब्लेम करता है, बट ये दोनों सच बोलते हैं प्लान के बारे में। फिर भी antony इस दोनों को मतलब इस दोनों की बात को बिलीव नहीं करता है। उसके बाद दोस्तों डोलाबेला एंड cleopatra चले जाते हैं। अब क्या होता है दोस्तों, cleopatra ये सब का जिम्मेदार अलेक्सास है बोलकर ये मैटर को अच्छी करने के लिए बोलता है और उस उसकी कैसल मतलब उसके रूम को चली जाती है। ये प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए अलेक्सास antony के पास जाता है और cleopatra ने सुसाइड कर दी है बोलता है। antony बोलता है कि ये किंगडम cleopatra के लिए यूजलेस है, उसके बिना ये ज़िंदगी कुछ काम की नहीं बोलकर बोलने लगता है और वेंटिडियस को बोलता है कि उसे मार दे। वेंटिडियस antony को मारने के बजाय खुद को मार देता है। उसके बाद antony चाकू से मतलब स्वॉर्ड से खुद को मारता है, फिर भी अभी तक नहीं मरा है। जैसे cleopatra को ये बात पता चलती है तो वो antony के पास आता है और उसे गोद में उठाता है और antony मर जाता है। फिर क्या होता है फिर क्या होता है दोस्तों, फिर कुछ समय के बाद cleopatra सांप से कटवा कर antony के बाहों में मर जाता है। उसके बाद इजिप्ट में ऑक्टावियस सीजर का राज चलता है। दोस्तों ये था allforlove प्ले के बारे में। I hope कि आपको समझ में आया होगा।